बाबा तो आप लोग देख सकते हैं कि मेरे सर के बचे हुए बाल किस हाल में हैं और आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुन्ना अभी सोकर उठे। तो जब मैं सो के उठा तो देखा कि मेरी मुन्नी बाई बोतलों को पानी पिला रही थी। कहने का मतलब है कि बोतलों में पानी भर रही थी।
नहीं पानी नहीं खून चढ़ा रही थी वो बोतलों में। पागल है तू भूसा भरा है तेरे दिमाग में।
देखिए भूसा का तो पता नहीं, लेकिन हमारे घर में माउंटेन ड्यू की इतनी हरी हरी बोतलें हैं जितनी माउंटेन ड्यू वालों की कंपनी में नहीं होंगी। तो अगर उनको ये बोतलें चाहिए तो हमसे बोले, हम सात रुपए में एक बोतल लगा देंगे। खैर जैसे ही मैं सो के उठा तो wife मुझसे बोली कि
मेरा रिजर्वेशन कर दो, मैं चली जाऊँगी।
तो wife अपनी पुरानी फैक्ट्री में जाने के लिए बोल रही थी। पुरानी फैक्ट्री मतलब उनका मायका। तो मैंने उनसे कहा कि अभी नहीं, पंद्रह मार्च के बाद मैं खुद तुमको वहां छोड़ के आऊंगा। और वो इसलिए क्योंकि अगली सुबह मैं निकलने वाला था
राजस्थान के भरतपुर के लिए।
वैसे अगर मिरिंडा वालों को भी उनकी बोतल चाहिए तो पांच रुपए में लगा देंगे। हाँ, स्प्राइट की बोतल में सरसों का तेल भरना है। खैर उसके बाद मैं टीवी देखने बैठा तो टीवी में चल रही थी बाहुबली।
से उग सकता है मगर बाहुबली से भूल नहीं हो सकती।
हाँ हाँ हाँ, एक बाहुबली से भूल नहीं हो सकती और एक मेरे बगल में बैठी बाहुबली से भूल नहीं हो सकती, बाकी तो सब भूल चंद है। खैर wife ने बाहुबली पलट दी और अपना सीरियल लगा दिया। आप धुन से ही समझ जाएंगे कि कौन सा सीरियल है।
दीदी आपको कुछ नहीं होगा, मैं आपको कुछ
तो नेहा टीवी में अपना सीरियल नागिन देख रहे थे।
लेकिन डसा मुझे जा रहा था, तो इससे पहले कि मैं सपेरा बन जाऊं मैं वहां से बाहर निकला। और जब बाद में नेहा अपना सीरियल देख के वहां से जा रही थी तब मेरी घर वापसी हुई।
चलो जल्दी निकलो यहाँ से।
नहीं सोना।
हम्म?
नहीं सोना। ठीक है, दोबारा नहीं बोलना।
देखिए तो जब मैं टीवी वाले कमरे में वापस लौटा तो wife अपने कमरे में आराम करने के लिए जा रही थी, लेकिन मुझसे भी जबरदस्ती कर रही थी कि चलो तुम भी आराम करो, तो मैंने मना कर दिया। तो जब भी मैं wife को किसी बात के लिए मना करता हूँ तो उनका एक ही डायलॉग रहता है, ठीक है दोबारा मत बोलना। तो मैं हमेशा दोबारा नहीं बोलता, तीसरी बार बोलता हूँ। खैर उसके बाद मैं गया बार्बर की दुकान पर बाल कटाने के लिए। तो जब मैं वहां पहुंचा तो देखा
बार्बर की दुकान के बाहर दो लड़कियों की फोटो लगी हुई है।
मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि लड़कियों की फोटो देखे बिना क्या लड़के बाल कटवाने भी नहीं आ सकते। खैर मैं तो बाल कटवाने के लिए अपने दो कमीनों के साथ आया था। वैसे आप लोग समझ गए होंगे कि किनकी बात कर रहा हूं मैं। तो बाल कटवाने और दाढ़ी घिसवाने के बाद जब मैं अपने घर वापस लौटा तो देखा कि
ये देवा, घर के बाहर तो चप्पलों का मेला लगा हुआ है।
इसका एक ही मतलब था कि घर में घर के बाहर के लोग भी आए हुए थे। तो जब मैं wife के पास गया तो देखा कि wife अपने जिम में वर्कआउट कर रही थी। कहने का मतलब है कि खाना बना रही थी। तो wife के खाना बनाने के बाद, मेरे खाना खाने के बाद जब मैंने wife से कहा कि मुझे अभी और भूख लगी है, मैं तो घर के बाहर से भी खाना मंगाऊंगा, तब wife ने बड़े प्यार से मुझसे कहा कि हाँ ठीक है मंगा लेना, खाना घर के अंदर होगा और तुम घर के बाहर।
तो आपको क्या लगता है फिर मैंने बाहर से खाना मंगाया होगा कि नहीं?
इसमें लगने जैसी क्या बात है, सब क्लिनिक ऑल क्लियर है। खैर थोड़ी देर बाद मैं घर के पास वाले एटीएम पे गया जहां से मुझे कुछ पैसे निकालने थे, क्योंकि अगले दिन मुझे भी तो निकलना था। तो जब मैं लौट के घर वापस पहुंचा तो देखा घर की बत्ती गुल थी और wife कान में दूरभाष यंत्र लगाए वार्तालाप कर रही थी
और उनके मोबाइल की बत्ती जल रही थी।
दूसरी तरफ मैं बिस्तर पर तूप ताप लेता था। जब लाइट आ गई तो मैंने देखा wife के मोबाइल की बत्ती तो अभी भी जल रही है। मैंने उनसे कहा कि मोबाइल की बत्ती जल रही है, बंद कर लो। wife ने मेरी बात सुन ली, कभी कभी सुन भी लेती है, लेकिन ये देख के मैं सुन्न पड़ जाता हूँ।
तो रात बीती और अगले दिन सुबह के पौने छह बजे मैं तैयार था राजस्थान के भरतपुर जाने के लिए। अब wife की शक्ल देख के आप लोग समझ सकते हैं कि मैं बस अकेले ही जा रहा था। तो अपने कमरे से सामान वामान लेके जब मैं निकला तो wife ने अपने भाई से दुश्मनी ली। कहने का मतलब है कि उसको सोते से उठाया, क्योंकि वही मुझे रेलवे स्टेशन तक छोड़ने जाने वाला था मोटरसाइकिल से।
जैसे ही मैं घर के बाहर निकला तो मैंने देखा wife भी घर के बाहर आके खड़ी थी
शायद वो भी जाना चाहती थी, लेकिन मेरे साथ नहीं, घर के अंदर वापस।
सोने के लिए।
तो wife को टाटा और रिलायंस बोलने के बाद मैं दोस्त के यहाँ आया, क्योंकि दोस्त भी मेरे साथ भरतपुर जा रहा था। अब साले ने हम दोनों को रेलवे स्टेशन के बाहर छोड़ा। हम दोनों रेलवे स्टेशन के अंदर आए तो मैंने देखा कि दो लोग पैदल पैदल पटरी पटरी जा रहे हैं। मेरे मन में तो पहले ख्याल आया क्यों ना हम दोनों भी पैदल पैदल पटरी पटरी जाएं, लेकिन नहीं, ज़्यादा लेट हो जाते। तब तक ट्रेन भी आ गई। ट्रेन के आते हम दोनों ट्रेन में चढ़े और मैं अपनी सीट पर जैसे ही बैठा और ऊपर की तरफ निगाहें फेरी तो मैंने देखा कि मिट्टी का चूल्हा रखा हुआ है। वो तो बाद में जब मैंने गौर किया तो पता चला मिट्टी का चूल्हा नहीं है, किसी आदमी का कूल्हा है।
तो जब तक हम लोग एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पर नहीं उतरे तब तक ये कूल्हा हम दोनों के ऊपर झूला। हाँ।
तो बात ये थी कि हम लोग को बीना स्टेशन पे उतर के मथुरा की ट्रेन पकड़नी थी। तो जैसे बीना आने लगा तो हम लोग खड़े हो गए। मैंने देखा कि एक भाई साहब अपने बच्चे को सू सू कराने के लिए ले जा रहे हैं। मेरे मन में एक ख्याल आया कि इतनी समस्या तो यूपीएससी के परीक्षार्थी को यूपीएससी पास करने में नहीं होती होगी जितनी समस्या भीड़ वाली ट्रेन में डब्बे से बाथरूम तक जाने में होती है।
के दो बीस के चार समोसे चटनी के साथ।
ट्रेन में किसी को भी समस्या हो सकता है, लेकिन चाय और समोसा बेचने वाले को नहीं। चाय और समोसा बेचने वाले तो भगदड़ में भी पाँवों के नीचे से घुस जाएंगे और आपको अदरक वाली चाय पिए बिना भागने नहीं देंगे। वैसे जैसे हम बीना स्टेशन पे पहुंचे तो वहां पर एक रैली चल रही थी। एक नारा लगाने के दो सौ रुपए मिल रहे थे, तो मैंने भी दो सौ रुपए कमाए। मजाक कर रहा हूँ, अगर दो सौ रुपए मिलते ना तो दो तीन लाख रुपए कमाए बिना ट्रेन में चढ़ता नहीं मैं, भले ट्रेन छूट जाती। खैर ट्रेन जैसी मुरैना स्टेशन को क्रॉस की तो एक आदमी ट्रेन में चढ़े और कुछ ना कुछ चेक करने लगे। मैंने देखा कि उनके हाथ में चिमटा नुमा कुछ चीज़ है। फिर ध्यान आया कि ऐसी तो चीज़ें फिल्मों में देखी हैं जब बम चेक करते हैं। दिमाग में बम फूट गया। मैंने सोचा होली के पहले कहीं दिवाली न मना दे कोई।
बरखुरदार भगवान ने सब कुछ ठीक रखा।
लेकिन ट्रेन मुरैना स्टेशन के बाद लेट चलने लगी। मैं दरवाजे पर जाके खड़ा हो गया, तभी एक अंकल जी आए और बोले, बेटा मुझे थोड़ा काम है, नीचे उतरने दो।
माँ कसम मैं पीछे खड़ा देख रहा था कि अंकल जी को क्या काम है।
तभी अंकल जी ने एक सिग्नल दिया और बताया कि उनको धुएं का छल्ला बनाना था। इसके बाद ट्रेन वहां से चल पड़ी और लगभग शाम के साढ़े पांच बजे हम लोग मथुरा स्टेशन पहुंच गए। वो भाई भी मिल गया जो हमको लेने के लिए आया था।
बोले तो अब आप लोग जो कमरा देख रहे हैं, हम लोग यहीं पर रुके हुए हैं।
वैसे घर से निकलने से पहले मैंने wife और साले को कह दिया था कि घर के कुछ vlog बनाकर मुझे भेजते जाना, ताकि वहां पहुंचकर भी मैं एडिटिंग चालू रखूं। तो मुझे एक vlog भेजा गया था जिसमें wife बैठ के आराम से अनार खा रही हैं। आप पता है ये अनार क्यों खा रही है? क्योंकि जब मैं घर में रहता हूँ तो मेरा खून चूस कर अपना खून बढ़ाया जाता है। अब मैं घर में नहीं हूँ तो अनार खा कर खून बढ़ाया जा रहा है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देख के आपको मजा आया होगा। तो और भी वीडियो देखने के लिए यूट्यूब में vikram neha vlogs सर्च करिए, सब्सक्राइब करिए। अब बहुत बहुत धन्यवाद हम करते हैं।